हेलो डियर स्टूडेंट्स, आइए बेटा आज के इस वीडियो में हम अपना चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास इलेवेंथ का unit ten, oscillations and waves. Clear है बेटा? तो चलिए करते हैं स्टार्ट। इसमें आज कुछ बेसिक सा कुछ एक डेफिनेशंस करेंगे, चार पांच डेफिनेशंस बड़े सिंपल सिंपल सी, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम पीरियोडिक मोशन के बारे में। तो देखिए बेटा, पीरियोडिक मोशन क्या है? A motion of body which repeat itself after regular interval of time. मतलब एक ऐसा मोशन जो अपने आप को एक रेगुलर टाइम इंटरवल के बाद खुद को रिपीट करता है, उस मोशन को हम बोलते हैं पीरियोडिक मोशन। क्लियर है बेटा? तो सबसे पहले इसका जो एग्जाम्पल है that is motion of a planet around the sun. Sun के चारों ओर जो एक प्लेनेट का मोशन है उसको बोलेंगे हम पीरियोडिक मोशन। ठीक है, मतलब क्या होता है कि मान लीजिए धरती है, अर्थ है हमारी, सन के चारों ओर चक्कर लगा रही है, चौबीस घंटे में वो अपना चक्कर पूरा कर लेती है, तो ट्वेंटी फोर आवर में अपना राउंड पूरा करती है, दोबारा से फिर वो सेम राउंड लगाती है सन के चारों, फिर दोबारा से सेम राउंड लगाती है, सॉरी अपने एक्सिस के अबाउट, ठीक, और सन के अराउंड नहीं, सॉरी मिस्टेक होगी बेटा, एक्चुअली सन के अराउंड तो थ्री सिक्सटी फाइव डेज में लगाती है, ठीक है, और अपने एक्सिस के अबाउट ट्वेंटी फोर आवर्स में घूम एक चक्कर पूरा कर लेती है। तो ये अगर अपने एक्सिस के अबाउट देखें तो अर्थ 24 आवर्स के बाद दोबारा से अपने मोशन को रिपीट करती है, और सन के अराउंड 365 डेज के बाद दोबारा अपने उसी मोशन को फिर से रिपीट करती है। तो जब एक मोशन एक फिक्स टाइम के बाद दोबारा से रिपीट होता है तो उसे बोला जाता है बेटा पीरियोडिक मोशन। क्लियर है? Next, motion of the bob of a simple pendulum about its mean position. देखिए जैसे यहां पर एक सिंपल पेंडुलम दिखाया है, वो ऐसे ऐसे मूव करता रहता है, ये इसकी मीन पोजीशन है, इसके चारों दोनों तरफ इसे ऐसे घूमता रहता है ये, ठीक है। तो बार बार रिपीट हो रहा है ना फिक्स टाइम के बाद, तो इसीलिए इसके मोशन को क्या बोलेंगे हम, पीरियोडिक मोशन। क्लियर है बेटा? तो चलिए यहां तक पहले नोट कीजिए पीरियोडिक मोशन की डेफिनेशन। क्लियर है, नोट कर ली। अच्छा, तो इसके बाद हम समझते हैं बेटा ओसिलेटरी मोशन। अब देखिए ओसिलेटरी मोशन क्या है, to and fro motion of a body about a fix point. एक फिक्स पॉइंट के अबाउट बॉडी का जो टू एंड फ्रो मोशन होता है after the fix interval of time या regular interval of time is known as oscillatory motion. मतलब देखिए जैसे पेंडुलम था, अब एक फिक्स पॉइंट है इसका, ये इसी के अबाउट ये घूम रहा है बार बार, कभी इस तरफ कभी इस तरफ, इस तरफ इस तरफ, ठीक है। तो to and fro, to and fro, to and fro, एक फिक्स पॉइंट के अबाउट ये ऐसे टू एंड फ्रो मूव कर रहा है लगातार after the regular interval of time, तो इसलिए इसके मोशन को बोलेंगे बेटा ओसिलेटरी मोशन। बात समझ में आएगी? तो ये जो मोशन है <coughs> सिंपल पेंडुलम के बोब का जो मोशन है ये कैसा है? ओसिलेटरी मोशन है। साथ में इसका मोशन पीरियोडिक मोशन भी है, पीरियोडिक भी है, ओसिलेटरी भी है। बात समझ में आ गई है बेटा? तो जो ओसिलेटरी मोशन है ये पीरियोडिक मोशन भी है, लेकिन अगर हम बात करें जैसे अर्थ के मोशन की सन के अराउंड, तो वो पीरियोडिक तो था लेकिन वो ओसिलेटरी नहीं था, क्योंकि वो टू एंड फ्रो नहीं था। ओसिलेटरी केवल वो होता है जो टू एंड फ्रो होता है। ऑफ कोर्स ये अपने आप को रिपीट कर रहा है, तो ओसिलेटरी मोशन पीरियोडिक मोशन तो है, लेकिन सभी पीरियोडिक मोशन ओसिलेटरी नहीं होते। एग्जाम्पल ये अर्थ वाला दिया हुआ है, अर्थ सन के चारों ओर घूम तो रही है, तो ये मोशन पीरियोडिक है लेकिन ये ओसिलेटरी नहीं है। सिंपल पेंडुलम का मोशन ये ओसिलेटरी भी है और पीरियोडिक भी है, दोनों टाइप का है। क्लियर है बेटा, समझ में आया? तो नेक्स्ट आता है बेटा आपका टाइम पीरियड। अब ये टाइम पीरियड क्या है बेटा? ऐसा टाइम, अब मैं हमने कहा कि धर अर्थ है अपने एक्सिस पर 24 आवर्स में चक्कर पूरा कर लेती है, तो नेक्स्ट चक्कर वो फिर 24 आवर में लगाती है। तो एक मोशन को पूरा होने में कितना टाइम लगा, उसी को बोलते हैं time period. Time interval after which motion is repeated, जो जिस टाइम के बाद मोशन दोबारा रिपीट होता है उसको बोलेंगे टाइम पीरियड। बात समझ में आ गई? या फिर यूँ कहें, एक, एक ओसिलेशन पूरा होने में जितना टाइम लगता है या एक वाइब्रेशन पूरा होने में जो टाइम लगता है उसको टाइम पीरियड बोलते हैं। सिंबल है कैपिटल टी, बड़े टी से इसको डिनोट करते हैं। एसआई यूनिट है सेकंड, सेकंड में इसको मापा जाता है। और नेक्स्ट है बेटा आपका फ्रीक्वेंसी। क्या है? फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी क्या है बेटा, आपको ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो क्लास नाइन्थ में। देखिए, number of oscillation completed in one second, एक सेकंड में किसी बॉडी ने जितने ओसिलेशंस पूरे किए उसी को उसकी फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? फ्रीक्वेंसी। या फिर कोई पीरियोडिक मोशन कितनी बार रिपीट होता है एक सेकंड में, एक सेकंड में किसी कोई मोशन जितनी बार रिपीट होगा वही उसकी फ्रीक्वेंसी होगी। एक सेकंड में मोशन जितनी बार रिपीट हुआ वही उसकी फ्रीक्वेंसी होती है। फ्रीक्वेंसी का formula one by T, time period को उल्टा कर दो, वन बाय में लिख दो, वन के डिवाइड में, तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। एसआई यूनिट रहेगी इसकी पर सेकंड, क्या रहेगी? पर सेकंड, या फिर हर्ट्ज, एच जेड। और क्या होती है इसकी unit? Hertz, H Z. Clear बेटा, समझ में आया? तो चलिए यहाँ तक आप नोट कर लीजिए, ठीक है, फ्रीक्वेंसी नोट कर लिया।
ऐसे ही टाइम पीरियड भी नोट करना है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है बेटा डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या है? किसी बॉडी का मीन पोजीशन से जो डिस्टेंस होता है उसी को डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। The distance travelled by an oscillating particle at any instant from its mean position. Particle का उसकी मीन पोजीशन से जो डिस्टेंस होता है उसी को हम डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। ठीक है, जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है उसको बोला जाता है एम्पलीट्यूड। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट को क्या बोलते हैं बेटा? एम्पलीट्यूड। ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट यहां पर दो टाइप का है, तो लीनियर होता है और एक एंगुलर होता है। एक लीनियर और एक एंगुलर। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को हम एंगल से डिनोट करते हैं, यानी थीटा से। किससे डिनोट करते हैं बेटा? थीटा। तो जो पीरियोडिक मोशन है उसमें डिस्प्लेसमेंट का मतलब सिर्फ डिस्टेंस से नहीं होता। पीरियोडिक मोशन में डिस्प्लेसमेंट का मतलब है किसी फिजिकल क्वांटिटी में कितना चेंज हुआ, किसी फिजिकल क्वांटिटी में कितना चेंज हुआ उसी को बोलते हैं पीरियोडिक मोशन की डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं? पीरियोडिक मोशन की डिस्प्लेसमेंट। क्लियर है? अब एग्जांपल देखिए, जब साउंड ट्रेवल करती है तो हवा में अलग-अलग पॉइंट पर प्रेशर में चेंजेस आते हैं। क्या आते हैं प्रेशर में? Changes. Pressure of the air at the different position change with the time. अलग-अलग पोजीशन पर टाइम के साथ प्रेशर में चेंज हुआ, यही जो चेंज ऑफ प्रेशर है इसी को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं बेटा? इस चेंज ऑफ प्रेशर को हम यहां पर क्या बोलेंगे? डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे। क्लियर है? समझ में आया? अच्छा, तो नेक्स्ट है बेटा हमारे पास पीरियोडिक फंक्शन। देखिए पीरियोडिक फंक्शन नाम से ही क्लियर है, वही पीरियोडिक मोशन से बना पीरियोडिक फंक्शन। एक ऐसा फंक्शन जो अपने आप को फिक्स टाइम के बाद दोबारा से रिपीट करता है, किसी एक पर्टिकुलर टाइम के बाद खुद को दोबारा से ही रिपीट करेगा अपने आप को, उसी को बोलेंगे पीरियोडिक फंक्शन। जो साइन फंक्शन और कोसाइन फंक्शंस हैं ये पीरियोडिक फंक्शन होते हैं जो आपने मैथमेटिक्स में स्टडी किए हुए हैं। Sine function and cosine functions ये कैसे होते हैं बेटा? पीरियोडिक होते हैं। अब देखो, मान लीजिए एफ टी एक फंक्शन है, एफ ऑफ टी, वो इक्वल है A sine omega T. A कोई भी कांस्टेंट नंबर है, तो साइन की वैल्यू आ गई, साइन का की टर्म में आ गया ना ये फंक्शन, तो इस फंक्शन को पीरियोडिक फंक्शन बोलते हैं। ओमेगा के किसके बराबर होता है? Two pi by T, two pi by T, capital T. Capital T क्या होता है? टाइम पीरियड। क्या होता है? टाइम पीरियड। यहाँ से टी की वैल्यू यहाँ से हमने फाइंड आउट करी, T equal to two pi by omega, two pi by omega.
ऐसे ही एक फ़ंक्शन है जी टी, मान लीजिए कोई भी किसी, वो इक्वल है B cos omega T, B कोई भी एक नंबर है, कांस्टेंट नंबर, तो ये भी एक कैसा फ़ंक्शन है, पीरियोडिक फ़ंक्शन है, क्योंकि साइन और कोस की टर्म में जो फ़ंक्शन होते हैं उसको क्या बोलते हैं, पीरियोडिक फ़ंक्शन, क्योंकि ये अपने आप को एक फिक्स टाइम के बाद दोबारा रिपीट करते हैं। देखिए अगर मैं एफ ऑफ टी में कैपिटल टी ऐड कर दूं, ये कैपिटल टी क्या है, टाइम पीरियड, तो वो एफ ऑफ टी के इक्वल ही आएगा। मतलब ये और ये वैल्यू दोनों आपस में इक्वल होती हैं। अगर टी की जगह टू टी ऐड कर दें तब भी आंसर सेम आएगा, three T, four T, five T, six T, seven T, क्योंकि ये फिक्स टाइम टी के बाद अपने आप को दोबारा रिपीट कर रहा है। ये फंक्शन टाइम टी के बाद अपने आप को रिपीट करता है, इसलिए इसकी वैल्यू सेम आती है, बार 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 वैल्यू सेम आ रही है। फिर इसमें टी ऐड किया तो टू टी हो गया, फिर आंसर इसी के बराबर आएगा, घूम फिर के दोबारा सेम आंसर आ रहा है, तो इसलिए इस फंक्शन को बोलते हैं पीरियोडिक। ऐसे ही जी टी, क्लियर है बेटा, समझ में आया? अब मान लीजिए एक फंक्शन है, नया फंक्शन, एक तो एफ टी था, एक जी टी, एफ टी था कोस साइन का फंक्शन, जी टी कोस का फंक्शन था। अगर इन दोनों को जोड़ने से एक नया फंक्शन बना दें एफ डैश टी, तो क्या होगा, F T plus G T, दोनों को ऐड कर दिया, जोड़ दिया, तो एक नया फंक्शन आया। इसको भी हम पीरियोडिक फंक्शन ही बोलेंगे। दो पीरियोडिक फंक्शन को जोड़ने से जो तीसरा फंक्शन बना वो भी एक पीरियोडिक फंक्शन ही होगा, इसका टाइम पीरियड भी सेम होगा टी। क्लियर बेटा, समझ में आया? ठीक है, तो चलिए बीच बीच में आपने पहले वीडियो को बैक करके आपका अगर कुछ रह गया है तो नोट डाउन कर सकते हो दोबारा से। ठीक है, तो मिलते हैं बेटा हम अपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.